Hello everyone, very warm welcome to my channel learning with Komal. तो आज की वीडियो में हम करने जा रहे हैं प्रोडक्ट क्लासिफिकेशन। तो ये पूरा टॉपिक आज हम कवर करेंगे और जैसा कि मैं आपको बता दूं, हमारा chapter product concept and classification का ये पार्ट टू वीडियो है, जिसमें हमने पार्ट वन में प्रोडक्ट कंसेप्ट को क्लियर कर दिया था, जिसमें हमने मीनिंग, इंट्रोडक्शन, डेफिनेशन, साथ ही साथ कैरेक्टरिस्टिक्स और इम्पोर्टेंस को कवर किया था प्रोडक्ट कंसेप्ट की। आज हम क्लासिफिकेशन की बात करेंगे कि प्रोडक्ट क्लासिफिकेशन क्या होता है और इसको हम एक्सप्लेन करेंगे पूरा। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगी, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें, क्योंकि ऐसी ही वीडियोस हम अपने चैनल पर लाते हैं जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल एंड यूज़फुल होती हैं, स्पेशली इन एग्जाम्स टाइम। और वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें अपने क्लास ग्रुप में। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। तो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं प्रोडक्ट क्लासिफिकेशन, तो मार्केटिंग के लिए ये बहुत ज़रूरी हो जाता है मार्केटिंग सिचुएशन को जानना, साथ ही साथ कि कंज्यूमर्स की रिक्वायरमेंट्स क्या हैं, इस बात की नॉलेज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप मार्केटिंग एक्टिविटी करते हो तो। सिमिलरली उन रिक्वायरमेंट्स को सेटिस्फाई भी करना है, जो कंज्यूमर और बायर की रिक्वायरमेंट्स है उनको आपने क्या करना है, मार्केटर ने सेटिस्फाई भी करना है। तो सेटिस्फाइंग करने के लिए ये बहुत ज़रूरी हो जाता है कि हमें अपने प्रोडक्ट की क्वालिटीज़ और फीचर के बारे में पता होना चाहिए, क्योंकि कंज्यूमर और बायर प्रोडक्ट में क्वालिटी और फीचर एक्सपेक्ट करता है। जब हम वो अपने प्रोडक्ट में ऐड करते हैं उन क्वालिटीज़ या फिर उन फीचर्स को, तो हमारा प्रोडक्ट जो है वो बिकता है मार्केट में और कंज्यूमर भी सेटिस्फाई होता है। तो यहाँ पे हमसे बोला गया है कि इसलिए इस नॉलेज को गेन करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि प्रोडक्ट को ना क्लासिफाई किया जाना चाहिए, ताकि मार्केटिंग मैनेजर को पता लग सके कि उसका प्रोडक्ट किस टाइप का है और वो किस कैटेगरी से बिलोंग करता है उसका प्रोडक्ट। तो प्रोडक्ट क्लासिफिकेशन के द्वारा ही मार्केटिंग मैनेजर इजीली डिटरमाइन कर पाता है मार्केटिंग प्रोग्राम और मार्केटिंग स्ट्रेटजी को। अब हम बात करेंगे कि कितने टाइप में ये डिवाइडेड है, कितने भागों में इसको विभाजित किया गया है। तो नंबर वन आता है consumer products. तो कंज्यूमर प्रोडक्ट वो प्रोडक्ट होते हैं जो कि फाइनल कंजम्पशन के लिए बनाए जाते हैं। कंज्यूमर्स के जो फाइनल कंजम्पशन किया जाता है कंज्यूमर्स और फैमिलीज के द्वारा, तो वैसे प्रोडक्ट जो होते हैं वो consumer products होते हैं। और ये जो प्रोडक्ट होते हैं are consumed without any commercial process, बिना किसी कमर्शियल प्रोसेस के ही कंज्यूम किए जाते हैं ये। जैसे कि आपका shoes, soap, radio, sewing machine, cigarette etcetera, ये क्या है, consumer products हैं। तो अब कंज्यूमर की हैबिट्स, उनके एटीट्यूड्स, उनके जो है बेसिस पर कंज्यूमर के प्रोडक्ट को भी तीन भागों पर, तीन, थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड किया गया है। तो पहला पार्ट है convenience products. तो consumer products का ही ये पार्ट है convenience products. Convenience products कौन से होते हैं? जो एक बायर को, कंज्यूमर को कन्वीनियंटली प्राप्त हो जाए, है ना, उसके आसपास में उसको मिल जाए। तो convenience product are those product which are purchase by the buyer from easily approachable places. जहाँ तक वो जा सकता है उसको वहाँ तक मिल जाए, मतलब उसको आसपास, उसके जहाँ वो रहता है कंज्यूमर, उसके आसपास उसको वो प्रोडक्ट अवेलेबल हो जाए। तो and which are distributed on large scale, मतलब ऐसे प्रोडक्ट जो है वो लार्ज स्केल में डिस्ट्रीब्यूट यानी कि होते हैं मार्केट में। तो these product are purchased by the buyer frequently, मतलब बायर इन प्रोडक्ट को खरीदता ही रहता है फ्रीक्वेंटली। जैसे कि आपका हो गया soap, cigarette, bread, butter, pencil, paper, biscuit, newspaper, magazine etcetera. तो ये क्या है? ये convenience products हैं जो आपको एक बायर को, एक कंज्यूमर को आसपास में उपलब्ध होते हैं। लार्ज स्केल में इनका डिस्ट्रीब्यूशन होता है मार्केट में, और इनके कुछ फीचर्स भी हैं, यानी कि convenience products के कुछ फीचर्स भी हैं। पहला फीचर है for buying this product consumer need not to go at any specific shop, मतलब इन प्रोडक्ट को खरीदने के लिए कंज्यूमर को किसी स्पेसिफिक शॉप पर जाने की जरूरत नहीं है, मतलब उसको आसपास में ये चीजें मिल जाएँगी, है ना। Second, these product are demanded for satisfying the daily requirements of consumer, यानी कि ये जो प्रोडक्ट हैं ये किस लिए डिमांड किए जाते हैं? कंज्यूमर्स की जो डेली रिक्वायरमेंट्स होती हैं उनको सेटिस्फाई करने के लिए। तो ये भी इसका एक क्या है, फीचर है। तीसरी, अ, तीसरा जो फीचर है convenience products का वो है these products are not bought in a systematic way but are demanded on requirements. मतलब ये जो प्रोडक्ट्स हैं वो सिर्फ और सिर्फ तभी डिमांडेड होंगे जब इनकी ज़रूरत होगी, जब इनकी रिक्वायरमेंट होगी। चौथा इसका फीचर है consumer make minimum purchase efforts while purchasing these product, यानी कि यहाँ पर कंज्यूमर का, अ, जो परचेज एफर्ट होता है वो कम होता है, ज़्यादा नहीं होता। अब दूसरा जो consumer products आता है वो आता है shopping products, यानी कि shopping products वो प्रोडक्ट होते हैं which, uh, which buyer give special attention to their price and quality, मतलब ऐसे प्रोडक्ट जिन पर बायर स्पेशल अटेंशन देते हैं, उनकी प्राइस पे, उनकी क्वालिटी पे, उनके ब्रांड पे।
जैसे कि यहाँ पे हमें एग्जाम्पल भी गिवन है, क्लोथ्स हो गए, शूज़ हो गए, फर्नीचर हो गया, स्कूटर, टीवी, कार एक्सेट्रा। तो इन चीज़ों पे कंज्यूमर स्पेशल अटेंशन यानी कि स्पेशली सोच समझ के इनकी प्राइस, इनकी क्वालिटी को ध्यान में रखते हुए बाय करता है। तो for the purchase of these product various shopping centre are establish in cities. तो इन प्रोडक्ट्स की परचेज के लिए काफ़ी टाइप के शॉपिंग सेंटर्स भी जो हैं शहरों में, सिटीज़ में इस्टेब्लिश किए गए हैं, where goods of various manufacturer are available and buyer select them easily. तो बायर इनको आसानी से जो है सिलेक्ट करके खरीद सकता है। इंपॉर्टेंट फीचर्स क्या होते हैं shopping products के? नंबर वन फीचर होता है इसका कि for buying these product often buyer have to go at distant places और एट एनी शॉपिंग प्लेस। मतलब इन चीज़ों को खरीदने के लिए बायर थोड़ा सा अपने घर से थोड़ा दूर जाके इन चीज़ों को खरीदता है, यानी कि ऐसी जगह पर जहाँ पे ये बेचे जाते हैं, शॉपिंग प्लेस। लाइक आपके घर से मार्केट भी थोड़ा दूर होगा ना, जहाँ पे जाके आप क्लोथ्स खरीदते होंगे। लाइक अगर आपको फर्नीचर भी परचेज करना है तो फर्नीचर की शॉप ज़रूरी नहीं है कि आपके घर के पास हो, तो वो भी दूर हो सकती है। टीवी, एलईडी आपको खरीदना है, वो भी आप थोड़ा दूर जाओगे, डिस्टेंट प्लेस में जाके खरीदोगे, है ना। तो यहाँ पे यही बोला गया है कि आप थोड़ा डिस्टेंट प्लेसेस पर जाकर, शॉपिंग प्लेसेस पर जाकर ही इन प्रोडक्ट्स को बाय करते हो। सेकेंड इसका फीचर है these product are more stable in comparison to convenience product. अब shopping products जो होते हैं वो मोर स्टेबल होते हैं। कहने का ये मतलब है convenience products कैसे होते हैं, जब आपने उनको कंज्यूम कर लिया दे आर फिनिश। यानी कि अगर आप बाथ सोप का एग्जांपल लें, अगर हम convenience products में, तो बाथ ही बाथ सोप आपने एक बार यूज़ कर लिया, जितना भी उसको यूज़ किया और then वो ख़त्म हो जाता है ना, जिस जिस हिसाब से उसको यूज़ किया जाता है उस हिसाब से वो ख़त्म हो जाएगा। बट shopping products लाइक हो गए आपके क्लोथ्स, आपका टीवी, आपका जो फर्नीचर है ना, तो ये क्या होते हैं, ये स्टेबल होते हैं, यानी कि ये रखे रहते हैं काफ़ी सालों तक चल जाते हैं, तो इसीलिए इनको स्टेबल बोला गया है। और these product are of high value, obviously ये हाई वैल्यू के भी होते हैं convenience products के कंपैरिजन में। Due to high price buyer buy these product after comparing their quality and prices carefully. तो हाई प्राइजेस की वजह से बायर इन प्रोडक्ट को खरीदते टाइम कंपेयर भी करेगा अदर ब्रांड से, इनकी क्वालिटीज़, इनके प्राइस को, तब जाके वो बाय करेगा।
अब आ जाता है हमारा speciality products. ये भी consumer products की हम, हमारा पार्ट है। जैसे कि हमने अभी पढ़ा था कि consumer products के थ्री पार्ट थे। पहला हमने पढ़ा कन्वीनियंस, दूसरा हमने पढ़ा शॉपिंग, अब हम पढ़ेंगे speciality product. तो speciality product वो प्रोडक्ट होते हैं for which buyer are ready to pay the high price, मतलब बायर रेडी है कि हाँ मैं इसका हाई प्राइस दूंगा। तो speciality products में कुछ यूनिक कैरेक्टरिस्टिक्स मौजूद होती हैं जो कस्टमर को अट्रैक्ट करती हैं, like Apple iPhone. Apple iPhone हम जानते हैं हाई प्राइजेज में ही जो है मिलता है, और ये लग्जरी, बेसिकली लग्जरी गुड्स होते हैं जिन पे बायर जो है रेडी होता है कि हाँ उसको हाई प्राइस देना है, क्योंकि वो प्रोडक्ट ना अट्रैक्ट करते हैं बायर को। लाइक हाई वैल्यू ड्रेसेस हो गई, लग्जरी कार्स हो गई, एयर कंडीशनर हो गया आपका, हाई प्राइस वॉच हो गई, म्यूजिक सिस्टम, फ्रिज, टेलीविज़न। तो ये इन चीज़ों में, इन कैटेगरी में आता है जिसमें बायर रेडी है ज़्यादा प्राइस देने के लिए। क्यों? क्योंकि उस प्रोडक्ट में यूनिकनेस है, उस प्रोडक्ट में कुछ ऐसी बात है जो बायर को अट्रैक्ट करती है, उसके फीचर उसका, है ना। तो बेसिकली इसीलिए speciality product उनको हम बोलते हैं। और इसके भी कुछ यहाँ पे बोला गया है कि ये जो प्रोडक्ट है वो कुछ एक्सक्लूसिव एजेंसी और डिस्ट्रीब्यूटर के द्वारा एक्सक्लूसिवली सोल्ड आउट होते हैं, और इनकी कुछ क्वालिटीज़ होती है। नंबर वन कि these product are popularised by their brand name like B P L, Samsung, L G, Sony etcetera. तो जैसे कि आप अगर फॉर एग्जांपल आप होम अप्लायंस के लिए शॉपिंग करना चाहते हैं, लाइक आपको रेफ्रिजरेटर बाय करना है, तो आप सबसे पहले ये देखोगे कि ब्रांड्स, पॉपुलर ब्रांड कौन-कौन से हैं जो रेफ्रिजरेटर सोल्ड करते हैं, सेल करते हैं। लाइक आप देखोगे एल जी, सोनी, बी पी एल, तो ये सारे बड़े-बड़े ब्रांड्स हैं। तो इसीलिए यहाँ पे बोला गया है कि ये जो है प्रोडक्ट जो है वो पॉपुलर इनकी ब्रांड की वजह से होते हैं। फिर buyer make their purchase plan in advance. तो buyer make their purchase plan in advance मतलब बायर पहले से ही प्लानिंग करके चलता है कि वो इसको खरीदेगा, इस प्रोडक्ट को, इन प्रोडक्ट को, speciality product को। ऑब्वियसली हम प्लानिंग ही तो करते हैं सबसे पहले। अगर हमें कोई स्पेशलिटी महंगा प्रोडक्ट खरीदना है तो सबसे पहले हम प्लानिंग करेंगे ना, फिर खरीदेंगे। हैवी एक्सपेंसेस होते हैं इनके एडवर्टाइजिंग पे, इनके सेल्स प्रमोशंस पे, इन प्रोडक्ट के। और before buying these product all the member of the family are consulted. तो यहाँ पे आप फैमिली मेंबर्स को भी कंसल्ट करोगे कि इस इन प्रोडक्ट को खरीदने से पहले।
अब आता है हमारा consumer products के बाद, जब हमने consumer products में तीनों पार्ट्स कवर करे जिसमें था कन्वीनियंस, शॉपिंग और स्पेशलिटी। अब हम बात करेंगे industrial products की। ये तो थे consumer products, अब हम बात करेंगे industrial products की कि ये क्या होते हैं। तो product which are use for making other product and for providing services are called industrial product. मतलब ऐसे प्रोडक्ट जो कि which are use for making other products, मतलब जिनको यूज किया जाएगा दूसरे किसी प्रोडक्ट को बनाने के लिए, वो होते हैं industrial product. Like raw material, machines, tools, spare parts, techniques, इन सबको यूज किया जाता है ना। कोई भी दूस-, एक नया प्रोडक्ट बनाने के लिए हमें टूल्स की ज़रूरत होती है, हमें रॉ मटेरियल की ज़रूरत होती है, हमें स्पेयर पार्ट्स की ज़रूरत होती है, तो ये सब इनमें इंक्लूडेड होता है। तो मेन क्वालिटी क्या होती है इन प्रोडक्ट की, अ, कि इसका जो है large industrial, is in large industrial area होता है, और इनके जो नंबर ऑफ बायर होते हैं ऑब्वियसली लेस ही होंगे। क्यों? क्योंकि इन प्रोडक्ट को तो सिर्फ वही खरीदेगा ना जो मैन्युफैक्चरिंग कर रहा हो, तो ऑब्वियसली मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री ही खरीदती हैं ऐसे प्रोडक्ट्स को, क्योंकि उनको अपने प्रोडक्ट बनाने के लिए इन रॉ मटेरियल, इन छोटे-छोटे प्रोडक्ट्स की ज़रूरत होती है। So that's why buyer, number of buyer less होते हैं। और beside this sales are done in large amount, लेकिन जो सेल होती है वो लार्ज अमाउंट में होती है। क्यों? क्योंकि आप जानते हो मैन्युफैक्चरर जो है वो लार्ज अमाउंट में प्रोडक्ट बनाता है, तो जब लार्ज अमाउंट में प्रोडक्ट बनाएगा तो रॉ मटेरियल भी तो उसको लार्ज अमाउंट में ही खरीदना पड़ेगा ना, तभी तो वो लार्ज अमाउंट में प्रोडक्ट बना पाएगा, तभी उसकी हाई सेल होगी। तो industrial products को भी कुछ टाइप्स में डिवाइडेड किया गया है। नंबर वन टाइप है फैब्रिकेटिंग पार्ट्स एंड मटीरियल। तो फैब्रिकेटिंग पार्ट्स एंड मटीरियल क्या होता है? These are the product which are sold in market through producer and manufacturer. तो ये ऐसे प्रोडक्ट होते हैं जो कि मार्केट में सेल होते हैं प्रोड्यूसर्स और मैन्युफैक्चरर्स के द्वारा। These are use in the development of final product. इनको यूज किया जाता है फाइनल प्रोडक्ट की डेवलपमेंट के लिए। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे बोला गया है टायर हो गया, टायर्स हो गए है ना, बैटरी हो गई, मेटल शीट्स हो गई, टेलीविजन के स्पीकर्स हो गए, मोटर हो गई, ट्यूब हो गई, ये सारे जो है प्रोडक्ट्स होते हैं। और sometimes manufacturer themselves manufacture the product full for fulfilment of their requirement. कभी कभार क्या होता है, मैन्युफैक्चरर भी खुद की, खुद ही जो है अपनी रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने के लिए इन प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चरर भी करते हैं। मतलब खुद को ही उनको रॉ मटेरियल की ज़रूरत है और वो खुद ही उस चीज़ का मैन्युफैक्चरर भी करते हैं। तो but it is better to buy these directly from the market. लेकिन यहाँ पे बोला गया है कि ज़्यादा बेहतर तभी होगा जब आप इन छोटे-छोटे रॉ मटेरियल टाइप प्रोडक्ट्स को मार्केट से ही खरीद लो। तो these type of product are directly bought by producer. Obviously ये, अ, टाइप ऑफ प्रोडक्ट कौन खरीदेगा? प्रोड्यूसर ही खरीदेंगे, क्योंकि उनको मैन्युफैक्चरर करना है, मैन्युफैक्चरिंग करनी है, राइट।
नेक्स्ट आता है हमारा इसी का ही industrial products का ही पार्ट जो कि है इक्विपमेंट्स। तो इक्विपमेंट्स की बात करें तो टूल्स एंड इक्विपमेंट्स वो प्रोडक्ट होते हैं जो कि मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में यूज़ किए जाते हैं। इन प्रोडक्ट्स के जो प्राइजेस होते हैं वो ज़्यादा ऑफन अक्सर महँगे ही होते हैं, वेरी हाई होते हैं। और in it various product like small और large tool, plant, spare parts, office material को भी इंक्लूड किया जाता है। मतलब इसमें जो लार्ज और स्मॉल टूल्स होते हैं वो भी इंक्लूड होते हैं, प्लांट्स हो गए आपके, स्पेयर पार्ट्स हो गए, ऑफिस का जो मटेरियल है वो सब इंक्लूड होता है। इक्विपमेंट नाम से ही पता चल रहा है हमें। तो in case of these product appearance, price, utility and effectiveness are given importance. मतलब इन इन टाइप के प्रोडक्ट्स में प्राइस, यूटिलिटी, इनकी इफेक्टिव इनकी इफेक्टिवनेस पे ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है। Often effectiveness of these product is known after using them for long period. आपको किसी भी प्रोडक्ट की इफेक्टिवनेस कब पता लगेगी? जब आप उसको लंबे टाइम तक यूज़ करोगे तभी आपको उसकी इफेक्टिवनेस पता लगेगी। तो these are also directly purchase from producer. तो इक्विपमेंट भी डायरेक्टली परचेज किन के द्वारा होते हैं? प्रोड्यूसर्स के द्वारा होते हैं। उसके बाद raw material, obviously raw material ऐसे प्रोडक्ट होते हैं जो यूज़ किए जाते हैं किसी और प्रोडक्ट के डेवलपमेंट के लिए, जैसे कि glass, iron, glass in the sense कि कांच हो गया है ना, आयरन लोहा, steel, sugar cane, sugar cane होता है, नेचुरल रबड़ हो गई, कॉटन हो गया, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट हो गया, पेट्रोलियम प्रोडक्ट हो गया। ये सारे क्या हैं? ये सारे रॉ मटेरियल की तरह यूज़ होते हैं। और differences are found in purchase of raw material, differences भी पाए जाते हैं। Some raw material are supplied by the middle man, कुछ रॉ मटेरियल मिडल मैन के द्वारा सप्लाई किए जाते हैं। It mainly happens when cost of raw material represent a small part of total production cost. तो ये तभी होता है जब रॉ मटेरियल की कॉस्ट को रिप्रेजेंट किया जाता है as a small part of total production cost की तरह, क्योंकि हमारे टोटल प्रोडक्शन कॉस्ट में रॉ मटेरियल की कॉस्ट भी इंक्लूडेड होती है, जैसा कि आप जानते ही होंगे। तो as against it, if cost of raw material is a large part of total production cost, then the purchase officer directly purchase the raw material from manufacturer. तो यहाँ पे बोला गया है कि अगर आपके रॉ मटेरियल की कॉस्ट बहुत ज़्यादा है तो फिर परचेज ऑफिसर्स क्या करेंगे, डायरेक्टली रॉ मटेरियल को मैन्युफैक्चरर से ही परचेज करेंगे, ना कि मार्केट से। डायरेक्टली वो मैन्युफैक्चरर से ही कांटेक्ट करेंगे, क्योंकि आपकी रॉ मटेरियल की कॉस्ट ज़्यादा आ रही है, तो जब आप मैन्युफैक्चरर से कांटेक्ट करेगा अगर परचेज ऑफिसर तो थोड़ा कम में मिलेगा उसको। फिर अब हमारा आता है ऑपरेटिंग सप्लाईज। तो ऑपरेटिंग सप्लाईज में क्या होता है, those material are included which are required for the operation of factory, कि ऐसे मटेरियल इंक्लूड होते हैं जो फैक्ट्री के कार्यों में जो है रिक्वायर्ड होते हैं, but these do not become the part of final product. ये फाइनल प्रोडक्ट का पार्ट नहीं बनते और ये दो टाइप के मटेरियल इसमें इंक्लूड होते हैं।
जो कि बोला गया है, ये भी हमारा जो है industrial products का ही, industrial products का ही पार्ट है। और दो टाइप के मटेरियल ऑपरेटिंग सप्लाईज में बोले गए हैं, मटेरियल रिलेटेड टू ऑफिस और मटेरियल रिलेटेड टू फैक्ट्री। तो जो मटेरियल ऑफिस से रिलेटेड होते हैं, in it cloth, pen, pencil, carbon paper, ये सब इंक्लूड होते हैं और इनकी क्वांटिटी, प्राइजेस दोनों ही लेस होते हैं। तो therefore these are purchase in large quantity, इसलिए इनको लार्ज क्वांटिटी में ही हम परचेज कर लेते हैं क्योंकि इनके प्राइजेस कम होते हैं। तो ऑफन अक्सर बायर क्या करता है, buy these in a complete package according to their daily requirement. कि कभी कभी क्या होता है, बायर इनको कंप्लीट पैकेज में भी बाय करता है, खरीद लेता है। और जो मटेरियल फैक्ट्री से रिलेटेड होते हैं like grease, paint, screw, petrol, diesel, lubricant, तो ये सब इंक्लूड होते हैं फैक्ट्री में मटेरियल्स। और ये थे हमारे in this way from above explanation it is clear that factor like product price, need, quality, delivery etcetera should be considered while taking purchase decision. तो जब आपको परचेज डिसीजन लेना है industrial products से रिलेटेड, तो आप इन चीज़ों को कंसीडर करते हो, क्या, प्राइस, नीड, क्वालिटी और डिलीवरी को। अब हम बात करेंगे classification on the basis of product characteristic. ये तो थे हमारे consumer products और industrial products जो अभी हमने स्टडी किया। अब हम बात करेंगे classification on the basis of product characteristic, कि प्रोडक्ट की कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पे क्लासिफिकेशन किया गया है। तो प्रोफेसर लियो एस्पिनवॉल ने डिवाइड किया है प्रोडक्ट को तीन टाइप में उनकी कैरेक्टरिस्टिक के बेसिस पे, तो वो हम पढ़ेंगे। एंड जैसे कि आप देख रहे हो, सबसे पहला Red product बोला गया है। तो substitution rate of this product is high but gross difference, adjustment, evaluation of consumption period and search period is less. Like bread हो गया, सोप हो गया, सिगरेट हो गई, माचिस की डिब्बी यानी कि मैच बॉक्स हो गया, इसके कुछ एग्जाम्पल होते हैं। Often convenience product come under this category, मतलब Red product में जो सब्सटीट्यूशन होता है, सब्सटीट्यूशन रेट होता है इन प्रोडक्ट का, वो हाई होता है। ग्रोस डिफरेंस, लेकिन जो ग्रोस डिफरेंस होता है और एडजस्टमेंट होती है और इनका कंजम्पशन पीरियड होता है वो लेस होता है। क्यों? क्योंकि आप ब्रेड कब तक यूज़ करते हो, एक ही दिन यूज़ करोगे, ज़्यादा से ज़्यादा दो दिन यूज़ कर लोगे। सोप हद मार के, अब वो तो मैं फैमिली मेम्बर्स पे डिपेंड करता है, है ना, सोप का भी, तो वो भी तीन चार दिन में एक सोप ख़त्म हो ही जाता है। आ, सिगरेट जैसे ही आपने कंज्यूम करी वो हो गई कंज्यूम, राइट। मैच बॉक्स भी हो जाता है। तो बेसिकली इनका कंजम्पशन पीरियड बहुत ही लेस होता है। और Red product में convenience products ही आएंगे, जो हमने convenience products पढ़े थे वही Red product की कैटेगरी में आएंगे। फिर आता है orange product. Orange product like हमने shopping products पढ़े थे ना, वो orange product की कैटेगरी में आएंगे। और इनका जो पीरियड होता है ना तो ज़्यादा छोटा होता है ना ज़्यादा लॉन्ग होता है। अब क्लोथ्स हैं, शूज़ हैं, उनको हम ज़्यादा से ज़्यादा एक दो साल चला लेते हैं, तीन साल चला लेंगे, मतलब ज़्यादा लंबा भी टाइम नहीं होता इनका और ज़्यादा शॉर्ट भी नहीं होता। बट यहाँ पे हम फर्नीचर की बात नहीं करेंगे क्योंकि फर्नीचर थोड़ा काफ़ी लंबे टाइम तक चल जाता है ना, तो यहाँ पे क्लोथ, शूज़ और क्रॉकरी की बात की गई है। yellow product कौन से होते हैं? yellow products, इसमें shopping products और speciality products दोनों को ही इंक्लूड किया जाता है, जो अभी हमने पढ़ा था shopping products और speciality products. लाइक आपकी टेलीविज़न हो गया, आपका फ्रिज हो गया, आपका कार हो गई, एयर कंडीशनर हो गया। तो ये जो है इनका जो पीरियड है, कंजम्पशन पीरियड जो है वो ज़्यादा होता है, ठीक है, yellow product वो होते हैं। फिर आता है हमारा product classification on the basis of durability. तो ड्यूरेबिलिटी के बेसिस पर प्रोडक्ट का क्लासिफिकेशन किया गया है तीन पार्ट्स में, ड्यूरेबल, सेमी ड्यूरेबल और नॉन ड्यूरेबल। तो ड्यूरेबल प्रोडक्ट कौन से होते हैं? Which are use for long period, long period के लिए जिनको हम यूज़ करते हैं, like cycle, scooter, car, television, furniture, ये ड्यूरेबल प्रोडक्ट होते हैं। सेमी ड्यूरेबल कौन से होंगे? Which are use many time for a limited period, मतलब जिनको हम काफ़ी बार यूज़ करते हैं लेकिन लिमिटेड टाइम पीरियड के, के लिए ही। लाइक आपके शूज़ हो गए, इलेक्ट्रिक बल्ब्स हो गई, रेडीमेड क्लोज आप क्लोथ पहनते हो, है ना, तो आपको यूज़ तो काफ़ी टाइम, मतलब बा-, बहुत बार करते हो, मैनी टाइम्स, है ना, क्लोथ्स को, शूज़ को, स्पोर्ट्स मटेरियल, लेकिन इनका जो टाइम पीरियड है वो लिमिटेड ही होता है। एक क्लोथ को आप दो तीन साल तक ही चला पाते हो अगर आप उसको लगातार डालते हो, कभी-कभी तो एक साल में ही, है ना। तो these are often shopping product, semi durable में वो आएगा। नॉन ड्यूरेबल, नॉन ड्यूरेबल से क्या समझते हो आप? नॉन ड्यूरेबल को भी दो टाइप्स में डिवाइडेड किया गया है, वन टाइम यूज प्रोडक्ट और a few time use product. तो ऑब्वियसली इसमें आप वही हमारे खाने पीने की चीज़ें ही आएंगी। One time use product like आपने मिल्क हो गया, आपकी कर्ड हो गई, आपके वेजिटेबल्स हो गए, चॉकलेट्स हो गई, जिनको आपने वन टाइम कंज्यूम करा and then they are finished, है ना, ख़त्म हो गए। उसके बाद फ्यू टाइम, मतलब जिनको आप थोड़ा सा यूज़ कर लेते हो, like toothpaste, shaving cream, bath soap, ये few, few time use product है, ये भी नॉन ड्यूरेबल है। तो ये थे हमारे क्लासिफिकेशन जिसको आज हमने कवर किया। I hope video आज की आपको समझ आई होगी, क्लियर हुआ होगा कंसेप्ट। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने क्लास ग्रुप में, और आप मार्केटिंग मैनेजमेंट की प्लेलिस्ट ज़रूर चेक करें प्लेलिस्ट सेक्शन में, और वहाँ से जाके आप अकॉर्डिंगली वॉच कर सकते हैं। And thank you so much.